Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज 23 जनवरी को टोटल तीन आर्टिकल डिस्कस किए जाएंगे। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है fired up and plugged in. इस आर्टिकल में हम decarbonisation ऑफ एनर्जी सेक्टर के बारे में बात करेंगे और किस तरीके से इंडिया को डीकार्बनाइजेशन करना चाहिए, उसके चार सॉल्यूशंस इस आर्टिकल में दिए गए हैं, चारों को डिस्कस करेंगे। मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है why was F C R A registration for several N G O cancelled. यह आर्टिकल thehindu में आया है और इसमें हम एन जी ओ से रिलेटेड इश्यूज़ के बारे में चर्चा करेंगे। प्री और मेंस एस्पेक्ट दोनों कवर करेंगे। एन जी ओ को किस तरीके से रेगुलेट किया जाता है, एफ सी आर ए किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है, ये सारे सवालों के जवाब ढूंढेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है स्पाइकिंग टेंशन्स। यह आर्टिकल नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के डिस्प्यूट के ऊपर है। प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्लेसेस इन न्यूज़ डिस्कस किया जाएगा। अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है fired up and plugged in. यह आर्टिकल thehindu में आया है। जी एस थ्री एनवायरनमेंट मीन्स के पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है। बेसिकली जो आर्टिकल आया हुआ है वो है decarbonisation ऑफ इंडियन इकॉनमी, और हम लोग इस आर्टिकल में जो सेक्टर की बात करेंगे वो है energy sector. Energy sector 76% green house gas emission को कंट्रीब्यूट करता है। अगर इसे हमने कम कर दिया तो ओवरऑल इकॉनमी डीकार्बनाइज हो जाएगी। अगर हम बात करें थर्मल पावर प्लांट की, कोल बेस्ड 92% जो है सी ओ टू एमिशन इसी से हो रहा है ओवरऑल, है ना। जितना एमिशन हो रहा है ओवरऑल उसमें 92% थर्मल पावर प्लांट जो कि कोल वाले होते हैं उससे एमिशन हो रहा है। तो अगर इस पे रोक लगा दी जाए तो सी ओ टू एमिशन को कम किया जा सकता है। तो बेसिकली इस आर्टिकल में हम सॉल्यूशंस के बारे में बात करेंगे जो कि रेयरली देखने को मिलता है thehindu आर्टिकल में, है ना। 15-20 इश्यूज मिलेंगे और दो लाइन का सॉल्यूशन मिलता है जनरली thehindu के आर्टिकल में। लेकिन ये आर्टिकल अच्छा है, चार ऐसे सॉल्यूशन दिए हैं जिससे हम एनर्जी सेक्टर को डीकार्बनाइज कर सकते हैं। ऐसे जो फोर क्रिटिकल सॉल्यूशन है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप लोग अपने नोट्स में भी लिख सकते हैं, इसे मेंस में सॉल्यूशन की तरह भी लिखा जा सकता है। आप अब आर्टिकल शुरू करते हैं। इंडिया जो है फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमी है और आने वाले समय में इंडिया सबसे तेज़ी से ग्रो करने वाला है। पर इंडिया की जो डेवलपमेंटल कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। क्यों बढ़ गई है? क्योंकि क्लाइमेट चेंज के कारण इंडिया को क्लीन एनर्जी में स्विच करना पड़ रहा है और क्लीन एनर्जी जो टेक्नोलॉजीज़ है वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। तो ओवरऑल इंडिया की डेवलपमेंटल कॉस्ट बढ़ रही है। अब डेवलपमेंटल कॉस्ट बढ़ने से दिक्कत क्या आ रही है? दिक्कत ये आ रही है कि इंडिया का जो डेवलपमेंट है वो डिले हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि इंडिया के पास इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा नहीं है।
अगर इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा होता तो एक साथ लगा देते और तेज़ी से डेवलप कर जाते, लेकिन इंडिया लिमिटेड रिसोर्सेज हैं इंडिया के पास क्योंकि डेवलपिंग कंट्रीज़ है। अब इंडिया के पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, डेवलपिंग कंट्री है और बहुत सारे लोग अभी भी पॉवर्टी के अंदर आते हैं, तीस करोड़ लोग पॉवर्टी के अंदर आते हैं। अब इन लोगों को तुम लोग ये बताओ कि इनके पास दो दिन बाद का खाने का नहीं है और तुम इनको बोलो कि सरकार पाँच साल बाद तुम्हारे लिए अच्छी हवा का प्रबंध अभी से कर रही है, तो ये लोग एक्सेप्ट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो इंडिया को जो है अपनी जो डेवलपमेंटल स्टोरी है उस पर भी ध्यान देना है, लोगों की गरीबी पे भी ध्यान देना है, एनर्जी सिक्योरिटी पे भी ध्यान देना है, ट्वेंटी फोर सेवन बिजली जो है सभी घरों में पहुंचाने की ज़रूरत है। पचहत्तर साल हो गए हैं, अभी बहुत सारे घर ऐसे होंगे पूरे देश में जहां पर बिजली आज तक नहीं पहुंची है। Hundred percent electrification of village ज़रूर हुआ है, लेकिन hundred percent electrification of every household नहीं हुआ है। ऐसी कई रिपोर्ट हमें देखने के लिए मिलती है। तो इंडिया के पास चैलेंजेस बहुत सारे हैं, है ना। कॉस्ट ऑफ डेवलपमेंट बहुत हाई है और इंडिया को डीकार्बनाइज भी करना है। तो डिलेमा क्या है, हमें एनर्जी सिक्योरिटी इंश्योर करते हुए अपना पावर सेक्टर का, है ना, मेनली एनर्जी सेक्टर को क्या करना है, डीकार्बनाइज करना है, जो कि बहुत डिफ़िकल्ट टास्क है। उसी के लिए सॉल्यूशन दिए हुए हैं। इंडिया जो है बढ़िया कर रहा है क्लाइमेट एक्शन में। पिछले दस सालों में इंडिया ने जो फॉसिल फ्यूल सब्सिडी है वो सेवेंटी सिक्स परसेंट जो है रिड्यूस कर दी है फिस्कल ईयर दो हज़ार चौदह से दो हज़ार बाईस के बीच में। ठीक है, एट ईयर्स में seventy six percent fossil fuel subsidy कम हो गई है और इसी पीरियड में जो है ट्रिपल कर दिया है रिन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉलेशन कैपेसिटी, है ना। इस पीरियड में मतलब इस पीरियड में जो है <clears throat> तेज़ी से बढ़ी है और बाय ट्वेंटी थर्टी इतनी बाय ट्वेंटी थर्टी ये ट्रिपल होने वाली है। लेकिन सरकार जो है अभी भी यही कह रही है कि जो कोल बेस्ड पावर प्लांट है उसका जो सपोर्ट है वो अभी भी रहने वाला है। लगभग सौ गीगावाट से ज़्यादा एनर्जी हमें किससे मिल रही है per year, coal power plant से। और सरकार ने क्लियरली कह भी दिया है कि इंडिया का भी रिलायंस फोकस जो है क्लीन एनर्जी पे ज़रूर है, लेकिन रिलायंस कहीं ना कहीं कोल पावर पे रहने वाला है आने वाले दस सालों में। ठीक है, तो इंडिया का सारा जो फोकस है वो क्या है, डीकार्बनाइजिंग करने में है, लेकिन एनर्जी सिक्योरिटी मेंटेन करने में भी है। तो हम किस तरीके से जो है कोल पावर प्लांट से होने वाले ग्रीन हाउस एमिशन को कम कर सकते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं, उसके लिए चार स्टेप्स यहाँ पर दी गई है। क्या स्टेप दी गई है? सबसे पहला जो सॉल्यूशन दिया गया है वो है managing thermal power plant outages better during peak demand period. ठीक, सबसे पहले इसको समझते हैं आउटेजेस क्या होता है। जो हमारे यहाँ ब्लैकआउट जाता है, मतलब फेलियर हो जाती है बिजली, ठीक है, और डिमांड पीक में डिमांड जब हाईएस्ट होती है पीक डिमांड, तब आउटेजेस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि हम लोग क्या होते हैं, तैयार नहीं होते हैं, हमारे जो प्लांट है वो तैयार नहीं होते हैं, तो एकदम से डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ती है तो क्या होता है, फेलियर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं प्लांट के, कुछ ना कुछ ख़राब हो जाता है, बिजली चली जाती है, ठीक। तो जब भी आपका कोई पावर प्लांट होगा तो वो इनिशियली स्टार्ट करो तो वो मैक्सिमम जो है अपना मैक्सिमम या क्रिटिकल क्रिटिकलिटी पहुँचने में उसे टाइम लगता है। मैक्सिमम पहुँचने में जितना वो प्रोड्यूस कर सकता है एज अ पावर प्लांट उसे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। मान लीजिए आप यहाँ पर प्रोड्यूस कर रहे हो और पीक आ गया यहाँ पर, ठीक, यहाँ पर पहुँच गया पीक और आप प्रोडक्शन यहाँ कर रहे हो तो फेलियर हो जाएगा और पूरा प्लांट जो है बंद हो जाएगा। तो फिर ये जो इलेक्ट्रिसिटी होगी जो डिमांड बढ़ने के कारण हो रही है वो आपको कहीं और से देनी पड़ेगी। ऐसे में सरकार जो है नए पावर प्लांट का एक्सपांशन करती है, ठीक है। उनको लगता है कि डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, पीक आवर्स में डिमांड बहुत ज़्यादा हो गई है, तो हमें नए पावर प्लांट की ज़रूरत है। अगर नए पावर प्लांट की ज़रूरत उन्हें महसूस होगी तो नए पावर प्लांट लगेंगे और नए पावर प्लांट आएँगे तो फिर और जो है कार्बन एमिशन बढ़ेगा। तो क्या करने की ज़रूरत है, मैनेज करने की ज़रूरत है थर्मल पावर प्लांट को ड्यूरिंग पीक पीरियड्स, है ना, ड्यूरिंग पीक डिमांड पीरियड। लगभग 38 gigawatt of coal based power plant across India witness unplanned outages. लगभग ऐसे 38 गीगावाट के कोल बेस्ड पावर प्लांट हैं जहां पर अनप्लान्ड आउटेजेस हो जाते हैं। अनप्लान्ड आउटेजेस मतलब एकदम से डिमांड बढ़ी और बिजली गई, ठीक। अगर हम लोग क्या करें, प्लांट को मेंटेन करें प्रॉपरली और दूसरा क्या करें, एंटिसिपेट कर लें कि कितनी पावर पीक डिमांड होने वाली है इस गर्मी में। पीक डिमांड कब आती है जनरली, गर्मी में। अगर हमने ये एंटिसिपेट कर लिया, पहले से पूर्वानुमान लगा लिया, तो हम लोग उस समय तक जब भी होने वाली होगी हमारे पावर प्लांट की जो मैक्सिमम कैपेसिटी होगी उसको वहाँ पर रन करेंगे और जैसी ही पीक डिमांड पर पहुँचेगा तो ऐसे कोई आउटेजेस नहीं होंगे, और आउटेजेस नहीं होंगे तो एफिशिएंसी बढ़ेगी, एफिशिएंसी बहुत अच्छी हो जाएगी हमारे पावर प्लांट की, तो हमें नए पावर प्लांट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पहला पॉइंट समझ में आया। और नए पावर, पावर प्लांट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो ऑब्वियसली कार्बन एमिशन और जो एक्स्ट्रा कॉस्ट है वो भी कम हो जाएगी। नेक्स्ट जो है सॉल्यूशन है वो क्या है, increasing the flexibility of existing coal fleet. To seamlessly integrate more renewable energy into the grid, thermal plants that typically produce a steady load of power must learn to follow the vagaries of wind and sun. ठीक है, क्या होता है, ये हमारी ग्रिड है, इस ग्रिड में इलेक्ट्रिसिटी जा रही है तो जो पावर प्लांट है, थर्मल पावर प्लांट कोल वाले, उससे जो इलेक्ट्रिसिटी जाती है वो 50 गीगावाट है, मान लीजिए 50 गीगावाट इससे जा रही है और टोटल इससे 75 गीगावाट जा रही है। पीक आवर्स में 100 गीगावाट है। ये जो 25 है ये रिन्यूएबल एनर्जी से आ रही है और अगली 50 भी रिन्यूएबल एनर्जी से। तो ये जो डिमांड में फ्लक्चुएशन आता है ये जनरली रिन्यूएबल एनर्जी से पूरा किया जाता है, क्योंकि पावर प्लांट हमेशा स्टीडी पावर प्रोवाइड कर रहा है, 50 गीगावाट तो चल रहा है, 50 पे कोई दिक्कत नहीं है। इसमें फ्लेक्सिबिलिटी की ज़रूरत है, ठीक है। जब जैसे ही जो है डिमांड कम हो रही है तो ये 50 गीगावाट्स को कम करके 25 करना है और रिन्यूएबल एनर्जी के मिक्स को ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत है। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए पावर प्लांट को और फ्लेक्सिबल बनाने की ज़रूरत है, उसकी जो मिनिमम पावर लोड है उसको रिड्यूस करने की ज़रूरत है, रैंप रेट कैपेबिलिटीज़ को क्या करने की ज़रूरत है, इम्प्रूव करने की। रैंप रेट मतलब मैक्सिमा से मिनिमा कितनी देर में आएगा, इस कैपेसिटी को हम क्या बोलते हैं, रैंप रेट कैपेसिटी। तो अगर वो तुरंत ऊपर से नीचे है ना, मैक्सिमम से मिनिमम पे तुरंत आ जाता है तो कोल की जो ग्रिड में सप्लाई करने की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाएगी। और हमने मिनिमम पे कर दिया, रिन्यूएबल एनर्जी को मैक्सिमम पे कर दिया, तो मैक्सिमम जो है ग्रिड में रिन्यूएबल एनर्जी जाए और मिनिमम कोल एनर्जी जाए। ये अगर चीज़ें होती है तो उससे भी काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। रिन्यूएबल एनर्जी का मिक्स जो है, जो हमारी ग्रिड है उसमें बढ़ेगा, कोल का कम होगा। इसको करने के लिए लेकिन रेट्रोफिटिंग करने की ज़रूरत है। जो थर्मल पावर प्लांट है उसको चेंजेस और मॉडिफाई करने की ज़रूरत है ताकि रैंप रेट कैपेबिलिटी को इम्प्रूव किया जाए। उसके लिए जो Central Electricity Authority of India है उसने जो है प्रपोज किया है retrofitting of 92 current coal and lignite based power plant, ठीक है। इसको करने के लिए है ना सरकार को, स्टेट गवर्नमेंट को और रेगुलेटर को पेमेंट भी वन टाइम पेमेंट प्रोवाइड करने की ज़रूरत है जितने भी थर्मल कोल पावर प्लांट के ओनर हैं उनके लिए, ताकि जो रेट्रोफिटिंग कॉस्ट है उनकी वो निकल जाए। अगर क्योंकि कॉस्ट ओवरऑल बहुत ज़्यादा है, इसलिए रेट्रोफिटिंग कॉस्ट को प्रोवाइड करने की ज़रूरत है। उत्तर प्रदेश और हरियाणा के ऐसे स्टेट हैं जहां पर ये पेमेंट मैकेनिज़्म डिवाइस की गई है, बाकी स्टेट्स को भी ये करने की ज़रूरत है। थर्ड पॉइंट क्या है, Incentivising payment for storage services, ठीक है। स्टोरेज सर्विसेज के लिए हमें पेमेंट इंसेंटिवाइज करने की ज़रूरत है। रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में हम जानते ही हैं, जब तक सन है तब तक की कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब सन नहीं है तब कहाँ से लाएंगे सोलर एनर्जी को। तो हमें बैटरी में क्या करने की ज़रूरत है, एक्स्ट्रा जो एनर्जी है उसे बैटरी लगा के चलाएंगे। तो एक्स्ट्रा एनर्जी अगर स्टोरेज मिल जाए हमें बैटरी में तो हम रिन्यूएबल एनर्जी का 24 घंटे यूज़ कर सकते हैं, 24/7 365 डे। इंटरमिटेंट एनर्जी है ये, हमेशा नहीं मिलती है हमें, यही सबसे बड़ा इसका फ्लॉ है। अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किस पे करें, स्टोरेज सर्विसेज पे करें और इन्वेस्टमेंट स्टोरेज सर्विसेज पे करें, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, सॉल्यूशन ढूंढ सकते हैं किसका, ओवरऑल जो कोल पावर प्लांट जो कि 24/7 प्रोवाइड करते हैं, इंटरमिटेंट नहीं होते हैं, इसका एक्चुअल रिप्लेसमेंट रिन्यूएबल एनर्जी में ढूंढा जा सकता है। ठीक है, तो ऐसे आवर्स जब डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई हो या फिर सन नहीं निकला हो, विंड नहीं चल रही हो, उस समय में हमारा जो फोकस होगा वो किस पे होगा, बैटरी पे, और बैटरी हमें हेल्प कर सकती है। इसलिए सरकार को जो है बैटरी, अ, एनर्जी स्टोरेज सिस्टम पर क्या करने की ज़रूरत है, इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है। ठीक है, और, अ, ये हमारा क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, fourth, indigenising supply chain for battery storage and renewable technologies. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्यों बहुत इंपॉर्टेंट है? ओवरऑल अगर आप कोल इकॉनमी की बात करें तो जॉब क्रिएशन उसमें बहुत ज़्यादा है, डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन बहुत ज़्यादा है, लगभग 1.5 लाख करोड़ की कोल इकॉनमी जो है इंडिया में। ठीक, 1.5 लाख करोड़ की कोल इकॉनमी है, बहुत सारे लोगों को जॉब मिल रही है। तो इसको रिप्लेस करने के लिए, ट्रांजिशन करने के लिए क्लीन एनर्जी में ट्रांजिशन जस्ट होना चाहिए। जितने लोगों को यहाँ नौकरी मिल रही थी उतने लोगों को वहाँ भी मिलना चाहिए, अदरवाइज़ बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा जॉब का। तो जस्ट ट्रांजिशन हो, फेयर ट्रांजिशन हो, इसके लिए जो है सरकार को क्या करने की ज़रूरत है, इंडिजनाइजेशन करने की ज़रूरत है सप्लाई चेन की फॉर बैटरी स्टोरेज। अगर बैटरी यहीं बनेगी तो लोगों के लिए जॉब क्रिएट होगी और रिन्यूएबल एनर्जी टेक्नोलॉजीज़ भी इंडिया में डेवलप होगी तो जॉब्स क्रिएट होगी और ओवरऑल वैल्यू एडिशन बढ़ेगा। ठीक है, अभी की बात करें हम तो अभी जो है 7000 करोड़ का डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन हो रहा है सोलर मॉड्यूल्स में, इसके मैन्युफैक्चर में, जो कि बहुत कम है। अगले एक डिकेड में अगर इंडिया काफ़ी इन्वेस्टमेंट करता है तो जो डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन है वो 75,000 करोड़ तक पहुंच सकता है। तो सरकार का फोकस क्या होना चाहिए, क्लीन एनर्जी टेक्नोलॉजीज़ पे इन्वेस्टमेंट करने का, ताकि इसमें भी आत्मनिर्भर बढ़े और कोल एनर्जी को पूरी तरीके से रिप्लेस किया जा सके, जस्ट तरीके से रिप्लेस किया जा सके। तो हमारा मेन कंसर्न यही है। पूरी दुनिया का जो है फोकस क्या है, डीकार्बनाइजेशन। इंडिया का फोकस क्या है, डोमेस्टिक एनर्जी सिक्योरिटी। ठीक, इंडिया का पहला जो टारगेट है वो क्या है, एनर्जी सिक्योरिटी, और साथ-साथ जो सिक्योरिटी हो, तो ट्रांजिशन हो, वो जस्ट ट्रांजिशन हो, ताकि जो जॉब लॉसेज हैं वो लोगों के ना जाए, जो डेवलपमेंटल कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा ना बढ़े। तो इंडिया का जो ट्रांजिशन है वो कौन ड्राइव कर रहा है, कौन ड्रिवन कर रहा है? डोमेस्टिक एनर्जी सिक्योरिटी ड्रिवन कर रही है और यही अगले नेक्स्ट डिकेड तक होने वाला है। हमारी जो प्रायोरिटी है वो क्या है? Affordable electricity for all segment of the economy plus decarbonisation, not just decarbonisation. इसे आपको याद रखना है। ये आपका फर्स्ट आर्टिकल हो गया। होपफुली ये आर्टिकल आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई हो। नेक्स्ट आर्टिकल है why was FCRA registration for several NGOs cancelled. यह आर्टिकल thehindu में आया है। जीएस टू गवर्नेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है और मेंस के पर्सपेक्टिव से तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एनजीओ से रिलेटेड क्वेश्चन हर ऑलमोस्ट ऑल्टरनेट ईयर में आपको देखने के लिए मिल जाएगा और अगर करंट अफेयर्स में है, न्यूज़ में है तो 100% आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एफसीआरए का फुल फॉर्म क्या है? फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010। ठीक है, तो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के अंदर जो रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है एनजीओ को, जो रिन्यू कराना पड़ता है, वो कैंसिल क्यों किया जा रहा है, इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बात करेंगे। ओवरऑल मेंस के पर्सपेक्टिव से एनजीओज के इश्यूज़ के बारे में चर्चा भी की जाएगी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें कवर करेंगे। शुरू करते हैं आर्टिकल। सबसे पहले तो आर्टिकल आया क्यों है? रिसेंटली एफसीआरए एक्ट के अंदर registration of two prominent non governmental organisation Centre for Policy Research and World Vision India have been cancelled this month. ठीक है, दो प्रोमिनेंट एनजीओ के रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर दिया गया है। कौन-कौन सा? Centre for Policy Research and World Vision India, इन दोनों के रजिस्ट्रेशन को कैंसिल क्यों किया गया है आगे समझेंगे। सबसे पहले एफसीआरए कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आता है ये समझ लेते हैं। एफसीआरए होम मिनिस्ट्री के अंदर आता है। एनजीओ को रेगुलेट जो है दो एक्ट से किया जाता है, एक है फेमा और दूसरा है एफसीआरए। ठीक है, फेमा 2002 में बनाया गया था, एफसीआरए 2010 में। फेमा जो है किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? Ministry of finance. इसका मतलब एनजीओ को मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस भी रेगुलेट कर रही है और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर। तो ये एक इशू भी है एनजीओ का, डुअल रेगुलेशन है। <clears throat> ठीक है, जितने भी फॉरेन कंट्रीब्यूशन वाले एनजीओ है उसको जो है एफसीआरए के अंदर रखा गया है और वो होम मिनिस्ट्री उसे क्या करती है, कंट्रोल करती है। कई बार होम मिनिस्ट्री ने ये भी कहा है कि एनजीओ का पूरा कंट्रोल उनको दिया जाना चाहिए, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस छोड़ नहीं रही है अंदर फेमा एक्ट। ये आपको याद रखना है, FEMA ministry of finance, FCRA अरे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, ये आपको प्री में पूछने की संभावना है 2024 में, बहुत समय से न्यूज़ में है। ठीक है, तो ये आपको मेन चीज़ें अपने को पता चल गई कि एनजीओ कैसे रेगुलेट होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, through the F C R A the ministry regulate foreign donation to ensure that such fund do not adversely affect the country internal security. Ministry क्या रेगुलेट करती है? बाहर से जो भी फंड आ रहे हैं एनजीओज़ को, वो एनजीओज़ कहाँ उसे इस्तेमाल कर रहे हैं, एंटी इंडियन एक्टिविटीज़ में इस्तेमाल तो नहीं किया जा रहा है, इंडिया की इंटरनल सिक्योरिटी के लिए ख़तरा तो नहीं है, कहीं इंडिया की डेवलपमेंटल नीड्स को डिले तो नहीं कर रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कर रहे हैं कि इंडिया में डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट को डिले किया जा रहा हो इनके द्वारा भ्रमित करके। ऐसी सारी चीज़ों को क्या करती है मिनिस्ट्री, देखती है एनजीओज़ क्या कर रहे हैं, जो फंड आ रहे हैं उसका, और अगर फंड एंटी इंडियन एक्टिविटीज़ के लिए होता है तो ऐसे फंड को रोक दिया जाता है। इसके अलावा उनका रजिस्ट्रेशन भी खारिज किया जा सकता है। सबसे पहले जो एक्ट बनाया गया था वो 1976 में बनाया गया था, उसको रिपील कर दिया गया। जो नया एक्ट बनाया गया 2010 में बनाया गया। अब जो है पहले एक बार रजिस्ट्रेशन करना होता था, रिन्यू करने की ज़रूरत नहीं है। अब हर पाँच साल में, 2020 में जो अमेंडमेंट लाया गया था ना, उसके हिसाब से हर पाँच साल में जो एन जी ओज़ हैं उन्हें रिन्यूअल के लिए अप्लाई करना पड़ता है। और कोई भी एन जी ओ हो, है ना, ऐसा नहीं है कि बहुत पुराने हैं, बहुत अच्छे नाम वाले हैं तो उनको रिन्यूअल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कोई भी एन जी ओ हो, सारे के लिए मैंडेटरी है एफ सी आर ए के अंदर रजिस्टर कराना। शुरू में पाँच साल के लिए उन्हें रजिस्ट्रेशन वैलिड रहेगा और फिर हर पाँच साल बाद उन्हें रिन्यू कराने की ज़रूरत है। जब भी वो रिन्यू कराएंगे देखा जाएगा उनके फ़ंड को किस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है, उसकी ऑडिटिंग प्रॉपर की जाएगी। रजिस्ट्रेशन मिलने के बाद ही जो है फॉरेन कंट्रीब्यूशन को वो यूज़ कर पाएंगे सोशल, एजुकेशनल और रिलीजियस, इकोनॉमिक, कल्चरल प्रोग्राम्स में। ठीक है, क्या-क्या इश्यूज़ आते हैं ये समझ लेते हैं। जनरली जो इश्यूज़ आते हैं वो है मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ फंड। जो बाहर से पैसा आ रहा है एनजीओ उसे अपनी ही नीड्स में जो है लगाया जा रहा है, ये नहीं कि इंडिया की डेवलपमेंटल नीड्स में लगाए, है ना। खूब पैसा खुद ही खा रहे हैं, जो एनजीओ बना है बाहर से पैसा ले रहे हैं और खुद ही उसको यूज़ कर रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेशन में जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा लग जा रही है, पचास परसेंट तक पैसा जो है एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट में लग रही है। मतलब जो एनजीओ बनाया गया उसके अंदर इतने सारे लोग होंगे जो काम करने वाले होंगे, वो जो है नॉन प्रॉफिट में काम करना चाहिए, पर कुछ लोगों को रखना पड़ता है। फॉर एग्जांपल अकाउंट मेंटेन करने के लिए अकाउंट वाले को तो रखना पड़ेगा, तो एडमिनिस्ट्रेशन की जो सैलरी है और ये सारी चीज़ों में उसमें फिफ्टी परसेंट पैसा चला जा रहा है। तो एप्रो-, मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ फंड हमें देखने के लिए बहुत ज़्यादा मिलता है। दूसरा जो सबसे बड़ा इशू है वो क्या है, एंटी डेमोक्रेटिक तरीके से एनजीओज़ को रन किया जाता है। एक पर्सन होगा जो एनजीओ को हेड कर रहा होगा, है ना, प्रोमिनेंट लोग होते हैं जो एनजीओ में मेंबर होते हैं, बाकी जो मेंबर्स होते हैं उनका, जो वॉलंटियर्स होते हैं उनका कोई क्या नहीं है, कोई डिसीजन मेकिंग में किसी भी तरह का रोल नहीं होता। तो एंटी डेमोक्रेटिक तरीके से इंडिया में एनजीओ चल रहे हैं। थर्ड क्या है, मनी लॉन्ड्रिंग। एनजीओ का इस्तेमाल मनी लॉन्ड्रिंग के लिए किया जा रहा है। टैक्स वैक्स नहीं लग रहे हैं तो इसमें क्या करो, हवाला की तरह इसे यूज़ करो, काला पैसा डालो और सफ़ेद निकालो। नेक्स्ट क्या है, Fund use to support conversion in India. ठीक है, रिलीजियस कन्वर्जन करने में भी बाहर से आने वाले फंड को इस्तेमाल किया जा रहा है। खासकर बहुत सारे ऐसे क्रिश्चियन मिशनरी हैं जो कि स्कूल्स हैं जो कि क्या कर रहे हैं, इस तरीके के कन्वर्जन में पैसा खर्चा कर रहे हैं। इंडिया पैसा भेजा जाता है एनजीओ के थ्रू, ये कन्वर्जन कराए जा रहे हैं। तो ये सारी एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। नेक्स्ट क्या है, support the protest against the development project. बहुत सारे ऐसे एनजीओज़ हैं जो कि प्रोटेस्ट को क्या कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, ऐसे मटेरियल निकाल रहे हैं जिसके कारण, है ना, ऐसी रिपोर्ट्स छाप रहे हैं जिसके कारण जो डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट हैं उसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट हो और उसमें डिले आए। तो इंडिया की डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ के भी अगेंस्ट ये काम कर रहे हैं और इन्हीं कारणों से एफ सी आर ओ के, एफ सी आर ए के द्वारा रजिस्ट्रेशन जो है कैंसिल किया जा रहा है। टेररिस्ट फाइनेंसिंग में भी एन जी ओ के फॉरेन डोनेशन का जो है कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, इस्तेमाल हो रहा है। अब जो रीसेंट केस था उसकी बात कर लेते हैं, C P R O W V I का जो रजिस्ट्रेशन है वो कैंसिल क्यों किया। ठीक है, तो सी पी आर का तो इसलिए किया कि वो फॉरेन डोनेशन को क्या कर रहे थे, डाइवर्ट कर रहे थे to fund the protest and legal battle against developmental project. Legal battles को लड़ने के लिए जो फंड आ रहा था बाहर से उसको लगा रहे थे ताकि जो डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स हैं उसको डिले किया जा सके। तो इसलिए ये सारे के सारे इंडिया के इकोनॉमिक इंटरेस्ट को हर्ट कर रहे थे। ठीक है, वो उसमें जो है एफ सी आर ए ने एक रिपोर्ट का भी हवाला दिया है कि overview on the commission for air quality management act 2020 policy challenges for the new government, इस तरह की रिपोर्ट सी पी आर के द्वारा फर्निश की गई थी। एम एच ए ने कहा है कि ये जो करंट अफेयर प्रोग्राम है उसके लिए आप अगर पैसा खर्चा कर रहे हैं ना, publishing of current affair programme using foreign fund is prohibited under section three of F C R A. तो सी पी आर ने क्या कहा, बोला कि हम रिसर्च इंस्टीट्यूट हैं, हमारा नाम क्या है, एकदम अच्छा वैलिड, और उसका जो आर्गूमेंट था वैलिड था, सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च। तो हम लोग रिसर्च करेंगे और रिसर्च करके पब्लिश करेंगे रिपोर्ट, यही तो हमारा काम है, हम यही एन जी ओ हैं। तो आप जो है करंट अफेयर्स में डाल दिया हमको, करंट अफेयर प्रोग्राम चला रहे हैं और हमें रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया, तो ये तो गलत है। हमारा तो काम ही है रिसर्च करना और उसे पब्लिश करना, जो भी चैलेंजेस होंगे हम बताएंगे लोगों को। तो उस बेसिस पे आप हमें क्या नहीं कर सकते, रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं कर सकते, और काफ़ी वैलिड पॉइंट है। ठीक है, तो ये काफ़ी जो है वैलिड पॉइंट है। सरकार जो है इस तरीके से है ना, किसी को भी अगर कोई रिपोर्ट पब्लिश कर रहा है और रिसर्च इंस्टीट्यूशन है तो वो तो रिपोर्ट पब्लिश करेगा ही, तो उस, उसे जो है इस तरीके से हम रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, लीगल बैटल लड़ेंगे, फिर हो सकता है कि इनका जो रजिस्ट्रेशन है वापस रिन्यू कर दिया जाए। That's it. ये हमारा आर्टिकल था, होपफुली आर्टिकल आपको क्लियर है।
हमारा लास्ट आर्टिकल है स्पाइकिंग टेंशन्स। यह आर्टिकल thehindu में आया है। G S two I R mains के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लेसेस इन न्यूज़ आपको पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है प्री 2024 के पर्सपेक्टिव से। इसके अलावा आर्टिकल में नॉर्थ कोरिया और यूएस के पास्ट रिलेशनशिप के बारे में बात की जा सकती है। जो पहले फ्रेमवर्क साइन हुए हैं वो आपको पूछे जा सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपको पूछी जा सकती है। शुरू करते हैं आर्टिकल, समझते हैं, थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लेते हैं। नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में जो डिस्प्यूटेड लाइन है वो 38 डिग्री पैरेलल लाइन है, ठीक है, जो डिवीजन करके रखी है। इसके ऊपर वाला जो एरिया है नॉर्थ कोरिया है, इसके नीचे वाला एरिया साउथ कोरिया है। साउथ कोरिया को यूएस का सपोर्ट है, जापान का सपोर्ट है। नॉर्थ कोरिया को किसी के सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, वो आत्मनिर्भर है। ऑब्वियसली चाइना का कहीं ना कहीं सपोर्ट है, तभी उसने न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को क्या किया है, डेवलप किया है, खुद को न्यूक्लियर स्टेट घोषित किया है। और रशिया का है ना ऑटोमेटिक सपोर्ट जाता है जहां यूएस का सपोर्ट नहीं होता है। तो कहीं ना कहीं China Russia and nuclear, uh, North Korea को सपोर्ट कर रहे हैं और साउथ कोरिया को यूएस सपोर्ट कर रहा है। ये न्यूक्लियर है, ये नॉन न्यूक्लियर है, पर यूएस जो है इसे न्यूक्लियर प्रोवाइड करेगा अगर किसी भी तरीके से वॉर सिचुएशन आती है तो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है बैकग्राउंड में आ जाएगी। रिसेंटली जो किम जोंग उन है उन्होंने एक डिसीज़न लिया है to declare South Korea as an enemy state of the North Korea. और उनका जो आइडिया था पहले कि पीसफुल रीयूनिफिकेशन होना चाहिए, उस आइडिया के को भी अबंडन कर दिया गया है, छोड़ दिया गया है। पीसफुल रीयूनिफिकेशन मतलब नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया एक कोरिया हो जाना चाहिए और जो रीयूनिफिकेशन हो वो शांतिपूर्वक हो। तो कहीं ना कहीं जो प्योंगोंग है, प्योंगयांग जो कि वहाँ की कैपिटल है, उनके द्वारा एग्रेसिव स्टैंड जो है क्या किया गया है, अडॉप्ट किया गया है। इसके अलावा ये सिर्फ रिटोरिक के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें एग्रेसिव की जा रही है, जैसे बहुत ज़्यादा सीरीज़ ऑफ वेपन टेस्ट किए जा रहे हैं नॉर्थ के द्वारा। रिसेंटली उन्होंने फायर किया है medical range hypersonic missile that could travel at a low altitude. Also tested, they also tested under water unmanned nuclear capable drones. तो अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी भी बढ़ाते जा रहे हैं। रिसेंटली उन्होंने नॉर्थ में, नॉर्थ ने फायर किया है hundred of artillery shell near the south island of Yeonpyeong and Baengnyeong Yong. ठीक है, तो ये जो प्लेसेस है ना, आइलैंड्स हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कहाँ पर हैं ये आपको पता होना चाहिए, ये प्लेसेस इन न्यूज़ में आपको पूछा जा सकता है। मैं आपको दिखा देता हूँ इनकी फ़ोटो, ये कहाँ पर। ठीक, ये वाली जो नॉर्दर्न लिमिट लाइन है ये हमें दिख रही है। ये वाला जो एरिया डीमिलिटराइज जोन जो कलर्ड एरिया है, लाल वाला जो आइलैंड है ये हमारा आइलैंड है जहाँ पर इन्होंने क्या किया है, आर्टिलरी शेल्स जो है उससे अटैक किया है। ठीक, कौन सी सी में है, येलो सी में है, ये आपको याद रखना है। और जो ऊपर वाली है वो बेंगनोंग है, और ठीक है, नॉर्दर्न लिमिट लाइन में ये सारी चीज़ें हैं। तो ये बेसिकली आइलैंड वाली जो मैरीटाइम बॉर्डर है उसमें, उसमें आइलैंड्स हैं और उन पे अटैक किया गया है आर्टिलरी। ऐसा नहीं है कि जो नॉर्थ है उनकी रेटोरिक अनप्रोवोक्ड है। जापान, यूएस और साउथ कोरिया बहुत ज़्यादा एक दूसरे के करीब आ रहे हैं और उसी के कारण जो है नॉर्थ कोरिया को सिक्योरिटी थ्रेट लग रहा है। लगातार यूएस साउथ कोरिया एक्सरसाइज कर रहे हैं और रिसेंटली लिंकअप किए थे मिसाइल रडार डेटा के लिए, ठीक है, एक दूसरे से डेटा शेयर करने के लिए। तो इस कहीं ना कहीं जो नॉर्थ कोरिया है उनको इन तीनों के साथ में आने से सिक्योरिटी थ्रेट लग रहा है, इसलिए ये जो प्रोवोकेशन है ये कहीं ना कहीं इन तीनों के साथ आने के कारण हमें देखने के लिए मिल रहा है। पहले लेकिन अगर हम बात करें 1994 की पास्ट में, तो रिटोरिक तब भी था नॉर्थ कोरिया, लेकिन डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट के लिए तैयार रहता था। यूएस के साथ जो है 1994 में उसने एक framework with Clinton administration sign किया था, एग्री किया था, लेकिन बाद में जो है वो फ्रेमवर्क को उस, मतलब एक तरीके से वो फेल हो गया, कोलैप्स हो गया और उसके बाद अपने आप को उसने न्यूक्लियर स्टेट घोषित कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप के टाइम भी जो है टेम्परली जो रिलेशन है यूएस और नॉर्थ कोरिया के वो क्या हुए थे, बेहतर हो गए थे, लेकिन उसके बाद फिर वो टॉक भी कोलैप्स हो गई। ठीक, तो basically North Korea South Korea में जो टेंशन है वो बढ़ रही है और आ, किसी भी हालत में इस टेंशन को बढ़ने से रोकने की ज़रूरत है, क्योंकि वर्ल्ड में वैसे ही बहुत अनफॉर्चुनेट इवेंट्स हो रहे हैं पूरी दुनिया में और नई वॉर जो है वर्ल्ड अफोर्ड नहीं कर सकता। डायलॉग करने की ज़रूरत है, पीसफुली ये जो डिस्प्यूट हो रहे हैं उसे रिजॉल्व करने की ज़रूरत है। ये हमारा आर्टिकल था, होपफुली आर्टिकल आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक, thank you and enjoy your day.